किसान भाइयों, ये जो टुकड़ा है हमारा खेत का, ये हमने 28 इंच पे बोया था। इसमें दो खूड़ बोए, एक खूड़ खाली छोड़ दिया। देखो बीच में दो खूड़ बोए हुए हैं, ये एक खूड़ खाली है हमारा, इसमें हमने मिट्टी नहीं डाली। <clears throat> ये देखिए, और इसमें हमने छिद्दी छिद्दी मक्का डाल दी थी, क्योंकि मक्का का चारा पशुओं के लिए बहुत बढ़िया है, इससे दूध बढ़ता है। और एक दिक्कत और है, खल चूरी इतनी महंगी हो गई कि किसान को कुछ नहीं बचता। ये देखिए, कोई कोई पेड़ है <clears throat> एक एक दो दो फुट पे मक्का का, और इसका जमाव अच्छा हो रहा है। तो इसका तजुर्बा करेंगे कि एक खूट छोड़ने से हमें कुछ लाभ हुआ है नुकसान। ये देखिए, ये जो लाइन सी पड़ी है खाली, ये हमने नहीं बोया, ये दो बोए हैं अट्ठाईस इंच पे। कल को बंधवाना पड़ेगा तो ये बहुत अच्छा रहेगा, बंद भी जाएगा। देखो गोंड का गन्ना कितनी जल्दी जमता है। जब गन्ना बीज बनाए गन्ने का, तो जो गोंड का हिस्सा है गोले का, उसको चोटी पे से काटते हैं ऊपर से, ताकि वो एक गोब निकल आए। बहुत से वहाँ गन्ने पे से काटते हैं तो वो नुकसान होता है बहुत बड़ा। अब ये देखिए, सबसे ऊंचा जो ये पौवा जमा है, ये गोंड का होता है, जिसका जमाव बहुत बढ़िया होता है। हालांकि हमने आपके जितने भी खेत बोए, तीन टुकड़े बोए अब लोग, तो तीनों में <clears throat> आधम से ऊपर का बीज बोया। देखते हैं तजुर्बा। भाइयों, ये हमारी पिछली बार ये फागन की बोर्ड थी, बहुत अच्छी निकली, और देखिए भर गई बिल्कुल। इसमें हमारे ठेकेदार ने गन्ना छोटा पोगा छोड़ दिया, एक एक पोगा, तो इसमें बहुत कम लागत लगेगी। एक बार तो इसमें खाद लगा दिया, एक बार और लगाया जाएगा छुट्टी। इसमें पानी चल रहा है दो दिन से। बहुत शानदार गन्ना खड़ा है भाइयों। भाइयों, ये हमारा पहला ट्यूबवेल है, ये बड़े भाई के हिस्से में आ गया, तब हमें दूसरा करना पड़ा इस साइड में।
ये बड़े भाई की ज़मीन है। सामने पंडित जी का ट्यूबवेल है। इधर इनका चक है। ये एक सरकारी नाली है, जो कभी पानी आया करता था सरकारी ट्यूबवेल का। हमारे दोनों भाइयों के चक इसी पे ही हैं, गाँव के गोरे से लेकर। और वो शीशम सी चमक रही ऊँचा पेड़ वहाँ तक। फिर डोला यूँ चला गया। फिर ये सामने जो गन्ना है, यहाँ चक रोड है, इससे उरे उरे है और उधर रास्ते तक चला गया। चक सही है, बिल्कुल। <clears throat> दो तो रास्ते पर हो गया, इधर तो काली रोड है, ये काली सड़क जा रही है। और उस साइड में खड़ौंजा है जो नीलकंठ कॉलेज पे जा रहा है। और इधर हमारी अपनी चक रोड है तीन मीटर की। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना। नमस्कार। देखो इसमें इन्होंने खीरे बुआ दिए। ये एक लाइन खीरों की खड़ी है।